नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल dileep Verma tech पर। दोस्तों आज के इस video me ham apko दिखाएंगे कि आप जितने लोग देखते होंगे वीडियो को तो शायद कोई ऐसा हो जो आप PhonePe UPI यूज नहीं करता हो। कोई PhonePe या यूपीआई, सॉरी, कोई PhonePe या गूगल पे, पेटीएम हर कोई दोस्तों यूज करता है, क्योंकि ऑनलाइन ट्रांजैक्शन आज के दौर में दोस्तों हर जगह बार कोड है, स्कैन करने के लिए, पेमेंट देने के लिए, मर्चेंट अकाउंट बनाने, बता, बनाकर पेमेंट करने के लिए ऑनलाइन ट्रांजैक्शन इस समय जो है ज़्यादातर लोगों को यूज कर रहे हैं। PhonePe जितने लोग यूज करते हैं तो ये देखा होगा PhonePe या गूगल पे, वो लोग जिन लोगों का सिर्फ atm card बना हुआ है, जैसे आपका किसी बैंक में अकाउंट है, अगर आपका atm card बना है तब तो आप PhonePe या गूगल पे की यूज कर पा रहे हैं। लेकिन आज के इस अपडेट में दोस्तों बहुत बड़ी खुशखबरी ये है कि bina atm card ke आप PhonePe गूगल पे में बैंक कैसे ऐड कर सकते हैं, कैसे ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कैसे कर सकते हैं और कैसे उसकी यूपीआई आईडी बना पाएंगे। तो इस video में यही बताने वाले हैं आपको दोस्तों। बहुत बड़ा अपडेट है, वीडियो को बिना स्किप किए पूरा वॉच कीजिएगा ताकि अच्छे से समझ पाएँ, जिसमें आपको सिर्फ aadhar card से आपका यूपीआई बनाकर दिखाएंगे कि अपना गूगल पे या PhonePe बिना, bina atm card ke phonepe को कैसे आप यूज कर पाएंगे सिर्फ aadhar card से। तो स्टेप बाय स्टेप आपको पूरा दिखाएंगे, वीडियो स्किप किए बिना पूरा वॉच कीजिए ताकि अच्छे से समझ में आए कैसे आप aadhar card से PhonePe की, PhonePe को यूज कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट, अगर हमारी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा ताकि मैं जब कोई वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक आए। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं।
Application को bina atm card से चालू करने के लिए आना है आपके मोबाइल की स्क्रीन पर। यहाँ प्ले स्टोर में दोस्तों PhonePe APPLICATION का लोगो इस तरीके का होगा, आपको डाउनलोड कर लेना है। फिर से यहाँ फाइनली हम इसे ओपन करेंगे। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर आपको डालना, वो मोबाइल नंबर डालना जो रजिस्टर्ड है आपके बैंक अकाउंट में। इस तरीके से मोबाइल नंबर डालेंगे, नीचे प्रोसीड का ऑप्शन मिलेगा, इस पर हम क्लिक करेंगे। जब क्लिक करेंगे तो हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। दोस्तों ओटीपी भेजा जाएगा और ओटीपी 5 डिजिट की होगी। यहाँ पे ओटीपी डाल देना है और फिर नीचे वेरीफाई वाले पे क्लिक करना होता है। दोस्तों ओटीपी आ गई है और यहाँ से देख लीजिए ऑटोमेटिक वेरीफाइड हो गया है। यहाँ पे लोडिंग योर PhonePe account लिख करके आ रहा है। उसके बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ विल यूजिंग दी ऐप, यहाँ पे हम इसे अलाउ करेंगे, यहाँ से फिर अलाउ कर देंगे। उसके बाद कुछ इस तरीके से नेक्स्ट पेज आएगा। दोस्तों यहाँ पे जब हमारा PhonePe एक एक्टिवेट हो चुका है, यहाँ से फिर से हम अलाउ करेंगे, फिर अलाउ कर देंगे। उसके बाद इस तरीके से हमारा PhonePe चालू हो जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों ऑलरेडी मैंने अकाउंट बनाया था, लेकिन bina atm card ke कैसे aadhar card से चालू करते हैं बैंक को, आज हम इस video में आपको दिखाने वाले थे। तो ऊपर हमारा जो प्रोफाइल आइकन है इस पर हम क्लिक करते हैं।
इस पर क्लिक करने के बाद हम नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे। उसके बाद नीचे यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा बैंक अकाउंट का। इस पर हम ऐड करें, ऐड करेंगे बैंक कैसे ऐड करती, करते हैं देखा जाएगा। यहाँ पे हमारे पास जो बैंक है रजिस्टर्ड है वो बैंक हमारी सारी यहाँ पे आ जाएगी। तो दोस्तों देखिए हमारा H D F C bank, Punjab और स्टेट बैंक, तो दोनों बैंक जो हमारे H D F C Punjab का हमारा atm card बना है, लेकिन स्टेट बैंक का नहीं बना। तो इसे कैसे चालू करेंगे, तो ऐसा इस पर हम क्लिक करेंगे। इस पर जब हम क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से हमारा सारा डिटेल यहाँ पे आ जाता है। बाद नीचे यहाँ पर आप देखेंगे लिखा होगा six digit U P I pin require, इस पर सेट एम पिन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ बैंक बताएगा कौन सी सॉरी यहाँ पे मोबाइल नंबर कौन सा है, उस मोबाइल नंबर पे हमें क्लिक करना होगा। ये मोबाइल नंबर पे क्लिक कर लेंगे, सिलेक्ट कर लेंगे सिम, यहाँ से कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, यहाँ से अलाउ का परमिशन मांगेगा, यहाँ से ओके कर देंगे। अब हमारी बैंक को रजिस्टर्ड किया जाएगा। यहाँ से यहाँ से वेरीफाई हो गया है बैंक हमारा। अब सेट यूपीआई पिन पे फिर दोबारा क्लिक करेंगे तो हमारे पास दो इस तरीके से ऑप्शन मिलेंगे। एक देखिए नीचे डेबिट कार्ड एटीएम का ऑप्शन मिलेगा, दूसरा है Aadhaar link, Aadhaar number link with bank. तो आधार मोबाइल नंबर, आधार जो हमारे बैंक में लिंक है, तो यहाँ नीचे प्रोसीड वाले पे हमें क्लिक कर देना। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए आधार और नंबर और फ़ोन पे लिंक हो रहा है। उसके बाद वेरीफाई आधार नंबर, यहाँ आधार को फिर से वेरीफाई किया जाएगा। तो शुरू के सिक्स डिजिट आधार के आपको यहाँ पे डालना है। चलिए वो भी डाल देते हैं दोस्तों। शुरू के आधार के सिक्स डिजिट यहाँ पे डालेंगे, फिर प्रोसीड वाले पे क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ एक यू ओ टी पी भेजा जाएगा आधार पे। ओ टी पी इसी में डाल के वेरीफाई करना होता है। उसके बाद वेरीफाई हो जाएगा, नीचे ए, सही वाले निशान पे हम क्लिक करेंगे। अब बता रहा है सेट यूपीआई पिन। अब हमें सिक्स डिजिट का यूपीआई एक पिन सेट करना है, तो यहाँ पे कोई चलिए एक पिन सेट कर लेते हैं। उसके बाद नीचे यस करेंगे, फिर दोबारा confirm six digit UPI pin, दोबारा कंफर्म करने के लिए बताया जा रहा है। दोबारा कंफर्म कर लेंगे, फिर नीचे एरो पे क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए थोड़ा वेट करें जस्ट सेकंड के लिए, और ये देख लीजिए हमारा बैंक यहाँ से ऑलरेडी लिंक हो चुका है दोस्तों, मतलब हमारा फ़ोन पे एक्टिवेट हो चुका है बिना atm card के। थोड़ा ऐसे बैक करेंगे। अब यहाँ से सारा कुछ यहाँ से हम देख सकते हैं, इसकी डिटेल सारा चेक कर सकते हैं। अब यहाँ से हम चाहेंगे तो यहाँ से बैंक बैलेंस चेक कर सकते हैं, इस पर क्लिक करेंगे। अब देखिए स्टेट बैंक हमारा यहाँ पर शो कर रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। अब देखिए यूपीआई पिन बता रहा है, यूपीआई पिन यहाँ डालेंगे। जैसे डालेंगे देख लीजिए हमारा ऑटोमेटिक अकाउंट का बैलेंस यहाँ पे ये देखिए शो कर रहा है। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे आप भी अपना फ़ोन पे या गूगल पे बिना atm card के आप मोबाइल में लिंक कर सकते हैं, चला सकते हैं, चालू कर सकते हैं। तो I hope ये वीडियो पसंद आया होगा। आप भी इस तरीके से फ़ोन पे बिना atm card के सिर्फ आधार नंबर से चलाना सीख गए होंगे। तो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, फिर मिलते हैं नई video में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।